कपड़े की दुकान में ग्राहक बनकर जाने वाली एक छात्रा को सेल्समैन से प्यार हो गया। यह मामला प्रेम प्रसंग में घर से भागकर प्रेम विवाह करने वाले एक प्रेमी युगल का वीडियो तेजी से इंटरनेट पर वायरल होने का है। दरअसल, इस वीडियो में प्रेम विवाह के बाद लड़की के द्वारा अपने प्रेमी के साथ अपनी मर्जी से शादी करने की बात करने का है। वीडियो में लड़की के द्वारा यह भी कहा जा रहा है कि उसने अपनी मर्जी से शादी की है। मेरे सास ससुर को कुछ नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो इसके लिए मेरे पिता जिम्मेदार होंगे। दरअसल यह मामला शेखपुरा जिले के सिरारी थाना क्षेत्र के एक गांव से स्नातक की सत्रह वर्षीय छात्रा घर से भागने का है। इस मामला में छात्रा के पिता के द्वारा अपहरण की प्राथमिकी कराई गई है, जिसमें छिवाड़ा थाना क्षेत्र के बहुआरा गांव निवासी अनक्ष रजक के पुत्र सनातन कुमार को नामजद अभियुक्त बनाया है। प्राथमिकी के बाद पुलिस के द्वारा अपहरण के मामले में युवा की खोज की जा रही थी। इसी बीच इंटरनेट पर यह वीडियो वायरल हो गया है। इस बाबत थाना अध्यक्ष सह पुलिस इंस्पेक्टर ने बताया कि लड़की गत 10 सितंबर को ही प्रेमी के साथ फरार हुई है, लेकिन लड़की के पिता द्वारा सोमवार को स्थानीय थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। मुकदमे में उल्लेख किया गया है कि लड़की बीए पार्टी टू की परीक्षा देने गत 10 सितंबर को घर से रामाधीन कॉलेज शेखपुरा जाने हेतु निकली थी। उस दिन देर शाम तक परीक्षा देकर घर वापस नहीं लौटी, तब उसका काफी खोजबीन किया। खोजबीन किए जाने के दौरान पुत्री का अपहरण कर लिए जाने की बात सामने आई। तब थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई। थाना अध्यक्ष ने बताया कि अपहर्ता छिवाड़ा बाजार के एक कपड़ा दुकान में सेल्समैन की नौकरी करता है। उन्होंने बताया कि इस संबंध में अपहरण की प्राथमिकी दर्ज कर छात्रा की बरामदगी हेतु प्रयास शुरू कर दिया गया है।
हम अपना मर्ज़ी से शादी किए हैं उनके साथ, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और मेरे फैमिली में किसी को कुछ होना नहीं चाहिए। बहुआरा में जैसे मेरी सास ससुर, किसी को भी कुछ भी नहीं। होगा तो मेरे पापा जिम्मेदार होंगे।